बड़ी खबर, आवास का सपना होगा जल्द साकार, हर जरूरत मंद को मिलेगा प्रधान मंत्री आवास, आपसे निवेदन है वी, देयो को लाइक करे और चानल को सब्सक्राइब ताकि इस थरह की न्यूज आपको मिलती रहे, प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट उत्तर प्रदेश के आठ लाग से अधिक गरीबों को बड़ा उप्हार देने जा रही योगी सरकार, सच होगा अपने घर का सपना, मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के हर गरीब के सिर पर अपनी छट की जो मुहिम शुरू की थी, उसे बड़ी सफलता मिली है, प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन के तहट केंद्र सरकार से सियम योगी ने आठ लाग से अधिक घरों की मांग की थी, जिसे मंगलवार को केंद्रिय ग्रामीन विकास मंत्रालय ने मंजूरी दे दी है, इन आवासों के इन निर्मान के लिए 10,000 करोड रुपे की धनराशी स्वीकृत मिली है, 2. तादे की उत्तर प्रदेश में अब तक प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन के तहट 27,000,000 आवास बनाए जा चुके हैं, 8,000,000 से अधिक नए आवासों की स्वीकृती मिलते ही उत्तर प्रदेश देश में ऐसा राजे हो गया है, जहां सबसे ज़्यादा 35,000,000 से अधिक आवास ग्रामीन इलाके में बनेंगे, उत्तर प्रदेश के हर गरीब का अप नाघर हो इसके लिए सीम योगी आदित्यनाथ बेहत गंभीर है, यह चिंता समय समय पर उनके संबोधन में जहलकती भी है, उसी के एक बानगी है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने केंद्र सरकार को पत्र लिखकर प्रदेश के ग्रामीन इलाकों में प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन के तहते 8,62-767 नए आवास की मांग की थी, सी एम योगी आदित्यनाथ का यह प्रयास रंग लाया और केंद्र सरकार के ग्रामीन विकास मंत्राले ने उनकी मांग पर मुहर लगाते हुए 8,62-767 नए आवास को स्विक्रित करते हुए 10,000 करोड की धनराशी जारी कर दी है, सभी आवास मांच 2024 तक बनकर तैयार हो जाएंगे, ऐसे में पूरे देश में उत्तर प्रदेश ऐसा राज होगा जहां ग्रामीन इलाके में सबसे ज़्यादा 35,00,000 से अधिक आवास बनाए गए हैं, यूपी में 35,00,000 आवास बनाने का लक्ष दरसल मुख या मंत्री योगी आधित्यनात के नेत्रित्व में उत्तर प्रदेश में पिछले साड़े पांच वर्ष में प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन की तहट 27,00,000 आवास बनाए जा चुके हैं, इन में से 26,00,000 आवास बहरतियों को 100 पे भी जा चुके हैं, शेश पर कार्य चल रहा है, पूरे देश में कुल 2.95 करोड प्रधान मंत्री ग्रामीन आवास का लक्ष रखा गया है, जिसमें अकेले यूपी में 25,00,000 आवास बनेंगे.